आज आपके सामने फिर से अपने इस पार्थ एजूक्येशन यूटूब चैनल के माध्यम से प्रस्तुत हुआ हूँ मित्रो आज मैं आपको फिर से एक ऐसी समस्या का आपकी समानान करने जा रहा हूँ जो आपकी समस्या पहले से बनी हुई है अभी तक आपके देखा होगा हाली में CTT का एक्जाम होने वाला है सेप्टेमबर मामें CTT के बाद फिर इसके बाद अभी 8 जुलाई को आपका नेट का एक्जाम है आज मैं आपको जो टॉपिक बता दे जा रहा हूँ उस टॉपिक से इननेट ऐसे शात्र जो नेट एजुकेशन सब्जेक्ट से दे रहे हैं या होमसाइन सब्जेक्ट से दे रहें या साइकलोजी सब्जेक्ट से दे रहे हैं या जो CTT और TET की तयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ज्यादा आपको सहायता मिले वित्रो आज मैं आपको इसकिनर की थियोरी बताने जा रहा हूँ इसकिनर का अधिगम सिध्धान देखे इसकिनर ने अधिगम की प्रक्रिया में क्रिया प्रसूत अनबंधन सिध्धान को जन्द दिया क्रिया प्रसूत अनबंधन सिध्धान को ही हम सक्री अनबंधन सिध्धान कहते हैं और अंग्रिजी में इसके लिए ओप्रेंड कंडिशनिंग थियोरी आफ लर्णिंग का यूज होता है। देखें, लेकिन इसकीनर की थियोरी पढ़ने से पहले, अगर हम पावलाओ और थांडाइक का भी वीडियो देख लेगे, तो आपको जादा सुझा हो भी। क्योंकि इसकीनर का जो सिद्धानत है, वो पावलाओ और थांडाइक के अधिदम सिद्धानतों के आधार परी है। वित्रो जैसे मैंने आपसे पुराने वीडियो में आपको बताया था, सबसे पहले इवान पावलाओ ने कुट्टे पर रिसर्च किया। जो मित्र अभी तक मेरा पुराना वीडियो नहीं देख पाए हैं, और पावलाओ की थियोरी के विशय में समस्या उनकी बनी हुई हैं, वो मेरा पुराना वीडियो देखेंगे, तो आपकी समस्या का समधान आउस्टे हो जाएगा। जो है, यह भोजन आपके लिए कार्य कर रहा है उद्दीपक का, और लार्ण जो है यह आपके लिए काम कर रहा है अनक्रिया का, उद्दीपक का मतलब इस्टिमुलस और अनक्रिया का मतलब रिस्पॉंस, तो इस्टिमुलस को देखकर पावलाओ के थियोरी में रिस्पॉं प्रियास और तुठका जिसके उरिजिनल लाम जो है उद्धीपक अंक्रिया सिध्धांथ है यहां पर जो भोजन है यos स आपके लिए यहां आपके लिए कारेगा उद्धीपक का उद्धीपक का और उठरना कुदना जे है ये आपके लिए कारे करेगा अनुक्रिया का तो ये उद्धीपक और अनुक्रिया की कहानी हो गई इसमें उद्धीपक का मतलब इस्टिवलस और अनुक्रिया का मतलब रिस्पॉंस यहां रही यहां पावलाओ की थ वो अनुबंधान है जिसको आप कंडिसन्स कहते हैं लेकिन थानडाइक के थियोरी में दोनों के पीच में जो बना है वो संबन्ध है जिसको आप बॉंड करते हैं इसके आधार पर ही पावला थानडाइक ने तीन मुख नियमों का प्रित्पादन अपने अधिगम सिध्धान एक थी संदुष्टी और दूसरी थी असंदुष्टी आप मेरे पुराने वीडियो में ये सारी चीजे पढ़ सकते हैं अब इसी थानडाइक के प्रभाव के नियम के आधार पर ही इसकिनर ने अपना क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिध्धान प्रक्रिया में इसकिनर ने एक भूखे चुहे पर एक सफेद चुहे पर सोधकारे किया सफेद चुहे पर सोधकारे करते हुए इसकिनर ने एक बॉक्स बनाया जिसको बाद में इनके छात्रों ने अपनी गुरू की याद में इसका नाम इसकिनर बॉक्स ही रख दिया इसकिनर बॉक्स की प्रक्रिया म यह रोलर लगा था इस रोलर के अलावा इस जो बॉक्स बना उस बॉक्स में यहां पर एक लीवर था लीवर का मतलब था एक बटन थी इस बटन के दबने से यहां धंती बसती थी यहां पर लाइट जलती थी और यहां पर रोटी के तुकड़े रखे गए थे रोटी के तुक मैं आपका ध्यान फिर से आतरसित करना चाहूँगा क्योंकि जब तक पावलाव थांडाइक की थियोरी आप नहीं सही से समझेगे तब तक आपको इस्किनर की थियोरी उतनी अच्छे से नहीं समझने आएगी पावलाव की थियोरी में था भोजन को देखकर अंक्रिया हो रही है अगर भोजन ना होता तो कुट्टे का लाड ना गिरता इसी तरीके से थांडाइक की थियोरी में था भोजन को देखकर बिजली उसलती कुट्टी थी तो भोजन उद्धीपक ना होता तो कभी भी एंक्रिया ना होती लेकिन इसकीनर की थियोरी में ऐसा नहीं था इस भूखे चुहे को यहां पर रखा हुआ भोजन नहीं दिखलाई पर रहा था और इस बॉक्स की खुबी थी कि जब जब यह निवर घबेगा तब तब उस यहा प्रतश्च मात अक्या फिरी दर गया थिनी धर गया कही बार जाने के भाद उसस्यवर भगया इसलीवर के दबने से घंटी वजी लाइट जली और रोटी का एक तुकड़ा गिरा जिसे भूखे चुहे ने का लिया अब क्योंकि चुहा ठूहा था अब भूखे चुहे को र प्रभाव के नियम के आधार पर हुआ पिछली बार UGC ने भी इसे अपना प्रस्न बनाया था अधर दूसरे GDC के हायर के एकजाम यह प्रस्नाया था तो याद रखेगा प्रभाव का जो ठांडाय का नियम है उसी से इसकिनर का क्रिया प्रसूत अनुबंदन सिधान्द बना इस क्रिया प्रसूत अनुबंदन सिधान्द की शक्रिया में पहले भूखे चुहे ने अपनी मर्जी से बिना भोजन के देखे हुए चलना सुरू किय चलने के बाद उसे लीवर्दबाल, घंती बजी, लाइट जली और एक रोटी का तुकड़ा मिला अब देखिए सबसे पहले भूखे चुए ने अपनी मर्जी से चलना सुरू किया चलने के पस्यात उसे रोटी का तुकड़ा मिला तो यहाँ चलने की प्रक्रिया जो है यह च अब देखिए पहले पावलाओ की थिउरी में S था फिर R था, मतलब पहले इस्टिनूलस था, फिर R था। अंक्रिया हो रही थी ठाडा नाई की थियोरी में भोज़न को देखकर विल्ली उचल कूर रही थी मतल JON day और दीपक को देखकर अंक्रिया हो रही थी लेकिन सकी चिनर की थियोरी में अपनी मिल्गी इसे भूखे चुहे ने चलना सुरू किया और उसके आधार पर उद्धीपक दिखा ले और इसके आधार पर जब उद्धीपक और अंक्रिया ये दोनों ही प्रक्रियां मिल गई तो इनके मिलने से अधिरम की प्रक्रिया चलने लगी अब इसके बार भूखे चुहे ने दूस दूसरी बार, तीसरी बार, चोथी बार, पच्री बार, लगातार दूसरी बार, तीसरी बार, चोथी बार, पच्री बार, पच्री बार, शक्री बार, लगातार कई बार बुख्य चुने से लिवर ड़ता चला गया, लेकिन जो दूसरी बार, तीसरी बार, पच्री बार, पच क्रिय चलने लगी उसके बीच में दूसरी रोटी का तुकड़ा तीसरी रोटी का तुकड़ा मिला और समझ गया जब जब है उसके बाद बोच्ष के पुष्णाथ वहुत गया और जैसे बहुत लगती थी व Gentleman को बrendre बोजन गरान करता था इसके आधार पर दूसरी तीसरी चौथी पच्वी छठवी बार जो रूटी गत्कुडा मिला वह इस किनर की थियोरी में पुनरबलंग के रूपे प्रसूत किया गया अता है इस किनर ने अपने इस क्रिया प्रसूत या सक्री अनुबंदंद्धान कमें पुनरबलंग को विशेस रूप से मात दिया मैंने आपको पहले भी इवान पावलाव के थियरी में बतलाया था कि सामान्ग रूपों में आजकल बहुत से किताबों में बहुत से टीचर केवल उत्तेपर किये गें एक्सपेरिमेंट को बताते हैं जबकि CTT में और UGC में केवल प्रयोग नहीं पूछा जाता प्रयोग के लावा सिध्धान्त आधारी प्रस्न होते हैं इसी तरह थांडाहिक में बिल्ली बताया तो मैंने आपको पावलाव के थियरी में बताया था अनुबंधित उद्धिपक को अनुबंधित उद्धिपक के पहले रख कर लगातार बार बार अधिगम करता के सामने जब प्रस्तुत किया जाता है तो अनुबंधित उद्धिपक से होकर अनुबंधित उद्धिपक होने लगती है इसी तरीके से ठांडाई की थोरी में भी था कि जब कभी भी विशिश्ट प्रिया के साथ संब्पन जाता है तो जब वह विशिश्ट प्रसुत होता है उससे संब्द्ध विशिश्ट प्रसुत करके अधिगम करता सीख लेता है। आज उसी प्रकार से पुनरबलन को विशेस महत्तो देकर इसके लाननी क्रिया प्रसूत अनुबंदन सिधांत जो प्रतपादित किया है उस सिधांत की व्याक्षा में आपको करता हूँ कि सुनियोजित कार व्योहारों, सुनियोजित अधिकम प्रक्रिया के मद्ध में जब वानशित रूप से वह प्रक्रिया सीख लेता है, जो कि वह सीखना चाहता है अर्थाद इनके सिधांक में पुनरबलन का सबसे विशेस महत्तो है और पुनरबलन के आधार पर ही कोई विबालक सीखता है, अभीकि इसके आधार पर इसकिननन ने अपने यहां दो प्रकार के ब्योहार का उलिख किया, पहला ब्योहार जो भी के सिध्धान में था, वो प्रतिक्रियात्मक सिध्धान था, प्रतिक्रियात्मक ब्योहार था, दूसरा ब्योहार जिसे हम सक्री ब्योहार कहते हैं, इस सक्री ब्योहार को ही क्रियाप्रसूत ब्योहार कहा जाता है, दो प्रका जहां पर उद्धीपक को देखकर कोई भी जीव, कोई भी अंक्रिया करे, उस ब्योहार को ही प्रतिक्रियात्मक ब्योहार कहते है, जैसे थारपावलाओ की तियोरी में भोजन को देखकर कुट्टे ने लार गिरा है, अगर भोजन ना होता तो कुट्टे का लार ना गिरता, ठांडाई की ठीयोरी में बोजन को देखकर बिल्ली ने उचलना कुझना शुरू करता, अगर बिल्ली बोजन को ना देखती तो उचलती कुट्टी नहीं, तो जीव ने बोजन को या उद्धीपक को देखा, उद्धीपक को देख करके जब उसने कोई भी क्रिया या व्यवह करना शुरू किया तुसे प्रतिक्रियात्मन बेवार करते हैं लेकिन इसकी नर्के सिद्धान्त में ऐसा नहीं था भूखे चुवे को कहीं से भी बोजन नहीं दिखलाई प्रजाता मतलब किसी भी जीव द्वारा किया गया ऐसा बेवार जो उत्तेजना के प्रत्यच नियंप मतलब जहां बिना उद्विपक को देखे हुए कोई भी जीव अपनी मनमर्जी से किसी भी प्रतार का व्योभार करता है जैसे इसकी नर्के सिद्धान्त में चुहे द्वारा किया गया व्योभार तो उसे लिए सक्री या क्रिया पिसूत व्योभार कहा रहता है देखे वित इन तीनों को एक साथ आपके सामने रख कर कमप्रेट्व रूप में समझा दिया है आप इससे अपनी सहायता लीजिए फिर भी यदि आपको कोई भी समस्या होती है इन तीनों से संबंदित किसी भी प्रस्त में तो 9451216656 इस वार्षट नमबर पर मुझे मैसेज कर सकते है या आप कॉल कर सकते हैं साथी साथ अगर आपको मेरे ये वीडियो अच्छे लगे तो हाप हर उस नीडी प्याति की जिसको जरूरत है इन वीडियो जो पढ़ना चाता है लेकिन इलावाद मेरी कोचिंग में नहीं आपाता किसी कारव से वो पढ़ नहीं पाता उन तक आप मेरा ये मैसिद पहुचाएंगे इस वीडियो को पहुचाएंगे तो इस पार्थ ये जिसलिए मैंने निव रखी वो निव सफल हो जाएगी मैं यहीं चाहता हूँ कि अभी मैं इस किनर का इसमें और भी चीज़ें आपको बताऊंगा लेकिन उसके लिए अगला वीडियो क पार्ट आप देखते रहिए उसमें आपको इसकिनर की पुनरबलन अंफूची और पुनरबलन के आधार पर किये प्रिक्रम दिलते हैं अब ये तीनों अगर आपको समझ में आये होंगे इन तीनों से संबंधित अगर आपके प्रस्द मन में कोई विक्वैरी होगी तो मु आइकॉन दबाईए जिससे सारे के सारे वीडियो अपलोड होते ही आपको फहले मिल जगे और धेर सारे मित्रों के साथ धेर सारे लोगों के साथ सेर कीजिए जिससे मैं अपने उद्दिश्यों की पूर्ती कर सकूँ थैंक्यू वेरी मच्च